दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों राहुल गांधी का रोजगार देने का नया फॉर्मूला, डीजल डालोगे, चाबी घुमाओगे और हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था फिर से चालू हो जाएगी। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 की आखिरी चरण का मतदान 19 मई को होने वाला है। उससे पहले चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक रैली को संबोधित किया, जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी पर तंज कसते हुए ट्रैक्टर और डीजल का उदाहरण दिया। उन्होंने जनसभा में मौजूद जनता के सामने देश की अर्थव्यवस्था को फिर से चालू करने और रोजगार पैदा करने वाली बात कही है। राहुल गांधी अपने न्याय योजना का भी जिक्र किया। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी ने कहा है कि जैसे ट्रैक्टर में डीजल डाला जाता है, वैसे ही न्याय योजना हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था के इंजन में डीजल की तरह होगी। हम डीजल डालेंगे, चाबी घुमाएंगे और हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था फिर से चालू हो जाएगी, लोगों को रोजगार मिलेगा। राहुल गांधी ने अपनी चुनावी सभा में अक्सर किसी न किसी नए तरीके से बयान देने के लिए नजर आते हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जियो ग्राहक के लिए आई बहुत बड़ी खुशखबरी, एक साल के लिए फिर से मुफ्त में हो जाएगी जियो की ये सर्विस। जी हां दोस्तों, साल 2016 में टेलीकॉम कंपनी जगत में कदम रखने वाली रिलायंस जियो के आते ही पूरे देश में तहलका मचा दिया था। जियो के बिना किसी शुल्क के मुफ्त में छह महीने तक अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग और इंटरनेट सेवा उपलब्ध कराई गई थी। जियो ने फिर से सेवा के कम कीमत वाले सस्ते ऑफर्स ग्राहकों के लिए उपलब्ध कराए हैं। जियो ने साल 2017 में निन्यानवे रुपए सालाना के जियो प्राइम मेंबरशिप की शुरुआत की थी, जिसके माध्यम से जियो ग्राहक को जियो की premium apps, Jio cinema, Jio TV और अन्य ऐप की सर्विसेज मुफ्त में मिली थी। लेकिन साल 2018 में जियो ने इस सेवा को एक साल के लिए सभी मौजूदा प्राइम मेंबर के लिए मुफ्त कर दिया है। जियो ग्राहक के लिए एक बार फिर से बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। जियो ने एक बार फिर से जियो प्राइम मेंबर सर्विस को मुफ्त कर दिया है, जिसे पिछले साल की तरह एक साल के लिए मुफ्त कर दिया गया। अगर आप अपनी जियो सिम की प्राइम मेंबरशिप की जानकारी पाना चाहते हैं तो आपको इसके लिए माई जियो ऐप जाना होगा और इसके बाद माई प्लान को चुने। जी हाँ दोस्तों, यहाँ आपको अपनी जियो प्राइम मेंबरशिप को एक साल बढ़ाने की जानकारी दी जाएगी, जिसमें लिखा होगा कि जियो प्राइम मेंबरशिप एक साल के लिए मुफ्त एक्सेस करने का आवेदन दर्ज किया गया है। अगर एक साल और जियो प्राइम मेंबर का लाभ उठा पाएंगे, जियो प्राइम मेंबर का लाभ जियो के उन ग्राहक को मिलेगा जिसको मेंबरशिप जल्द ही समाप्त हो जाने वाली है, जबकि नए ग्राहकों के लिए इसके लिए निन्यानवे रुपए का रिचार्ज कराना होगा। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों कान खोलकर सुन लो, दीदी ये बंगाल आपका और आपके भतीजे की जागीर नहीं है। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल के दमदम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा है कि दीदी ये अहंकार की वजह से राज्य में हिंसा हो रही है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि एक दो दिन पहले दिल्ली में एक खेल चल रहा था, पहले आप पहले आप, जो पिछले छह महीने से मोदी हटाओ की बात कर रहे थे, जो लोग प्रधानमंत्री को ठोकने की बात कर रहे थे, लेकिन दो दिन पहले वे अचानक उनकी आग बुल हो गई। जी हाँ दोस्तों, ममता दीदी पश्चिम बंगाल को अपना पर्सनल प्रॉपर्टी समझने की भूल कर रही है। दीदी, आज आप चुनाव आयोग की गालियाँ दे रही हो, चुनाव प्रक्रिया और सुरक्षा बलों को आज आप जमकर के गालियाँ दे रही हो। आप भूल रही हो कि एक समय इन्हीं संस्थाओं ने आपकी मदद की थी। दीदी को लगता है कि वो सुप्रीम पावर है, लेकिन बंगाल में जनता ने बता दिया है कि सुप्रीम पावर सिर्फ बंगाल की जनता में है। बंगाल मानुष के रग रग में गणतंत्र है। दीदी, इस सच्चाई को स्वीकार कर लीजिए और हिंसा का रास्ता छोड़ दीजिए। आज दिन को रात कहने लगी तो सच्चाई कभी नहीं बदल जाएगी। ममता दीदी, देश के लोकतंत्र की मर्यादा आपके अहंकार से कहीं ज्यादा ऊंची है। हम सभी पर, इस देश के प्रत्येक जनप्रतिनिधि पर लोकतंत्र की रक्षा करने का भी दायित्व है। आपकी सत्ता जा रही है, आपकी जमीन खिसक चुकी है। पश्चिम बंगाल के लोगों ने आपको नकार दिया है। आप बंगाल को अपनी प्रॉपर्टी समझने की भूल ना करें। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि दीदी और टीएमसी के नेताओं का अहंकार इतना बढ़ गया है कि उन्होंने देश की रक्षा में जुटे सपूतों को भी नहीं छोड़ा। इनके नेता सरेआम धमकी देते हैं कि सुरक्षा कर्मियों को भगाओ, उनको मारो। यही तरीका जम्मू कश्मीर में पत्थरबाज अपनाते हैं। अरे दीदी, आपको सपना देखने की आजादी है, आपको प्रधानमंत्री पद के सपना देखने की पूरी आजादी है, लेकिन हमारी सेना और सुरक्षा बलों को गाली देने से, उनके खिलाफ गुंडों का उपयोग करने से आपकी अपनी विश्वसनीयता पर सवाल उठ चुके हैं। ये देश सब कुछ स्वीकार कर सकता है, लेकिन अहंकार किसी का भी स्वीकार नहीं करेगा। दीदी, आपको यूपी, बिहार और उड़ीसा वालों से समस्या है, आप उनके विरोध में खड़ी हो जाओ, लेकिन जो रात के अंधेरे में सीमा में लांग करके चोरी छुपे आते हैं उनकी समस्या नहीं होती है। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने रैली को संबोधित करते हुए कहा है कि इस व्यवस्था से पश्चिम बंगाल के सामान्य मानवीय को बहुत दुख हुआ है। इसका जवाब 19 मई को कमल का बटन दबा करके देना होगा। दीदी, कान खोलकर सुन लो, ये पश्चिम बंगाल आपकी और आपके भतीजे की जागीर नहीं है, ये माँ भारती का एक अटूट अंश है। गंगोत्री से लेकर के गंगा सागर तक माँ गंगा को जब किसी से भेद नहीं है तो दीदी आप कौन सी भेद की बात करने वाली हो। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, व्हाट्सएप में आ रहा है सबसे खास फीचर, आप भी कंपनी को कहेंगे thank you. जी हाँ दोस्तों, फेसबुक के स्वामित्व वाली कंपनी व्हाट्सएप ने अपने ग्राहकों के लिए अब तक का सबसे खास ऑफर पेश किया है। हालाँकि व्हाट्सएप ने इस फीचर के लिए नए यूजर्स नाराज भी होंगे। व्हाट्सएप ने अपने यूजर्स की प्राइवेसी के लिए बीटा वर्जन का एक फीचर जारी किया है। व्हाट्सएप ने अपने नए बीटा वर्जन के प्रोफाइल फीचर को सेव करने का ऑप्शन बंद कर दिया है। दूसरे शब्दों में कहें तो नए अपडेट के बाद अब व्हाट्सएप पर किसी भी प्रोफाइल पिक्चर की फोटो अपने फोन में सेव कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, प्रोफाइल पिक्चर की स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या नहीं। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो कंपनी ने इसकी जानकारी नहीं दी है कि फेसबुक की तरफ व्हाट्सएप में प्रोफाइल पिक्चर का स्क्रीनशॉट बंद किया जाएगा या नहीं, लेकिन कई यूजर्स दावा कर रहे हैं कि फिलहाल स्क्रीनशॉट का विकल्प मिल रहा है।
प्रोफाइल पिक्चर सेविंग पिक्चर करने का अपडेट व्हाट्सएप ने दो दशमलव एक नौ दशमलव एक चार दो वर्जन से मिल रहा है। वहीं यूजर्स को ग्रुप के आइकन को सेव करने का विकल्प भी मिल रहा है। हालांकि यह फीचर कब जारी होगा इसकी जानकारी फिलहाल अभी नहीं है। आईफोन के लिए जारी हुआ स्टिकर नोटिफिकेशन। व्हाट्सएप ने पिछले महीने ही आईफोन के लिए स्टिकर नोटिफिकेशन को बीटा वर्जन के लिए जारी किया था। इसके बाद कंपनी ने अब सभी यूजर्स के लिए अपना अपडेट जारी कर दिया है। इस फीचर के आने के बाद यूजर्स नोटिफिकेशन में ही स्टिकर वाले मैसेज को देख सकेंगे।
हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अमेरिका में घोषित हुआ राष्ट्रीय आपातकाल, ट्रंप ने इस वजह से लिया है बड़ा फैसला। जी हाँ दोस्तों, अमेरिकी संचार नेटवर्क को विदेशी दुश्मनों से बचाने के उद्देश्य से राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी है। व्हाइट हाउस के प्रेस सचिव सारा सैंडर्स ने एक बयान में कहा है कि यह आदेश संघीय सरकार को अमेरिकी कंपनियों को राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए अस्वीकार्य जोखिम पैदा करने वाले विदेशी प्रौद्योगिकी आपूर्तिकर्ताओं से व्यापारिक लेन देन करने से रोक के शक्ति देता है। बयान में कहा गया है कि ट्रंप ने अमेरिका की सूचना और संचार प्रौद्योगिकी तथा सेवाओं की रक्षा करने की अपनी प्रतिबद्धता के तहत यह आदेश जारी किया है। व्हाइट हाउस ने एक बयान में कहा है कि राष्ट्रपति ने यह स्पष्ट कर दिया है कि यह प्रशासन अमेरिका को सुरक्षित और समृद्ध बनाए रखने के लिए और अमेरिका के सूचना और प्रौद्योगिकी को बुनियादी ढांचे कमजोर पैदा कर रही है और उसका दुरुपयोग करने वाले विदेशी दुश्मनों से अमेरिका की रक्षा करने के लिए जो कुछ भी जरूरी है वह करेगा। जी हाँ दोस्तों, बयान में कहा गया है कि यह आदेश अमेरिका के सूचना और संचार प्रौद्योगिकी तथा सेवाओं से संबंधित खतरों को देखते हुए राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया है और वाणिज्यिक मंत्री को राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा पैदा करने वाले लेन देन पर प्रतिबंध लगाने पर अधिकार देता है। रिपोर्ट में यह कहा गया है कि ट्रंप का यह आदेश चीन की द्वारा टेलीकॉम कंपनी हुआवेई के लिए है। अमेरिका मानता है कि चीन हुआवे के उपकरणों का उपयोग सर्विलांस के लिए कर सकता है। दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी स्मार्टफोन निर्माता कंपनी ने इस आरोप को बार-बार खारिज किया है। ट्रंप ने पिछले साल एक विधेयक पारित किया था जिसमें से अमेरिकी सरकार और उसके साथ काम करने वाले लोगों को हुआवेई और चीन के अन्य संचार कंपनियों के उत्पादों का उपयोग करने के लिए प्रतिबंध कर दिया गया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर सामने आया राहुल गांधी का झूठ, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने उनके दावे को नकारा। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने दावा किया था कि डिक्शनरी में एक नया शब्द मोदीलाई जुड़ गया है जो कि पूरी दुनिया में लोकप्रिय हो गया है। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने राहुल गांधी के दावे को नकारते हुए कहा है कि मोदीलाई जैसा कोई शब्द ही नहीं है। जी हां दोस्तों, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने अपने ट्वीट में कहा है कि इस तथ्य की पुष्टि करेगा कि मोदीलाई शब्द की एंट्री दिखाने वाले तस्वीर फर्जी है और हमारी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में से किसी भी यह शब्द मौजूद नहीं है। इससे पहले राहुल गांधी ने एक ट्वीट करके कहा था कि दुनिया भर में नया शब्द मोदीलाई लोकप्रिय हुआ है, अब तो एक वेबसाइट पर इसके बारे में बेहतरीन ढंग से विस्तृत किया गया है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने इसी शब्द का उल्लेख करते हुए कहा है कि अंग्रेजी शब्दकोश में नया शब्द शामिल हो गया। इससे जुड़ा स्नैपशॉट शेयर कर रहा हूं। राहुल गांधी ने मोदीलाई नामक शब्द का उल्लेख किया है जिससे जुड़े स्नैपशॉट में इनके कोई भी अर्थ नहीं बताया है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो इसका दावा ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के हवाले से नहीं था। जी हां दोस्तों, जो तस्वीर राहुल गांधी ने शेयर की थी उसका लोगों ने ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी से मिलता जुलता है, लेकिन ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का नहीं है। हालांकि यह भी स्पष्ट नहीं हो पाया है कि राहुल गांधी या उनकी IT cell ने इस ट्वीट के एक मजाक के तौर पर शेयर किया है। इसका मतलब कुछ और हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जैसा ही पहला ट्वीट था उसके चंद मिनट बाद ही इसको हटा लिया गया है। बाद में लोगों को थोड़ा एडिट करके दूसरा ट्वीट किया गया है। दूसरे ट्वीट के लोगों को केवल इंग्लिश डिक्शनरी लिखा है, जबकि इसका लुक, फील और रंग बिल्कुल वही है। दूसरे ट्वीट में ऑक्सफोर्ड शब्द नहीं लिखा हुआ है।